दोस्तो भारत में एक ऐसा मंदर है जहां पर एक पत्थर रखा हुआ है आपको जानकर ये हैरानी होगी कि जब आप इस पत्थर पर हाथ रखेंगे और अपने मन के अंदर कोई सवाल पूछेंगे तो ये पत्थर बहुत ही रहसमें तरीके से आपके सारे सवालों का उत्तर आपको उसी वक दे देगा जी हां ये सच है यहां तक कि छट्रप्रति सिवाजी जब किसी युद्ध में जाते थे तो उस युद्ध का परिणाम इस पत्थर से जानकर ही जाते थे दोस्तो इस रहस में पत्थर पर विज्यानी को द्वारा कई शोध हुए पर ये रहस्य आज तक अनसुलजे हैं कि आखिर ये पत्थर आया कहां से और इसे यहाँ पर किसने रखा और ये पत्थर किसी के मन के सवादों का उत्तर कैसे दे सकता है नमस्कार दोस्तो आपका स्वागत है अधभुट टीव इंडिया यूट्यूब चैनल में और आज हम बात करेंगे भारत के सबसे रहस समय तुल्जा भवानी मंदर के उन रहस्यों के बारे में जिसके रहस्यों को आज तक विज्ञान जगद भी नहीं समझ पाया तो चलिए इस वीडियो की शुरुवात कर लेते हैं महराष्ट के उस्मानाबाद जिले में एक प्राचीन मंदर है जिसका नाम है तुल्जा भवानी मंदर तुल्जा भवानी को चत्रप्रती सिवाजी की कुल देवी माना जाता है महराष्ट के लोगों की मात तुल्जा भवानी में असी मास्था है तुल्जा भवानी माराष्ट के प्रमुक सारे तीन शक्ति पीठों में से एक है ये देश के 51 शक्ति पीठों में से एक देवी माने जाती है मा तुल्जा भवानी महिसा सुर मर्दनी का ही एक रूप है मातल जभवानी का वरतवान मंदर का अंद्रमान सतरवी सदी का बताये जाता है मंदर के गुंबत पर अत्यंत सुंदर नकाशी देखी जा सकती है इस मंदर में प्रभेश करने के साथ ही दो विशाल काई महाद्वार नजर आते है इसके आगे चलने पर सबसे पहले कलूल तीर्थ आता है जिसमें 108 तीर्थों के पवित्र जल का सम्मिश्रन किया गया है इसमें उतरने के बाद थोड़ी ही दूर पर गौमुक तीर्थ है जहां जल तीब्रगती के साथ बहता है इसके आगे सिद्धी बिनाईक भगवान गरिश का मंतर स्थापित किया गया है इसके आगे बढ़ने पर दूर में प्रवेश करने के बाद मुख्य कक्ष में माता की स्वैंभू प्रतिमा स्थापित है गरगुलिह के पास ही एक चांदी का पलंग स्थित है जो माता के शैन के लिए है इस पलंग के उल्टी तरफ शिवलिंग स्थापित है जिसे दूर से देखने पर ऐसा प्रतित होता है कि माभवानी और शिवशंकर आमने सामने ही बैठे वे है दोस्तों आपको जानकर यह हैरानी होगी कि 36 शिवाजी अपने परतिक युद्ध के पहले माता से आसिरवात प्राप करने के लिए यहां जरूर आते थे माने प्रसन्न होकर धर्म के रक्षा करने के लिए माभवानी के नाम की तलवाड शिवाजी को दी थी इस तलवाड के दम पर ही शिवाजी ने कई युद्ध जीत लिए अब ये तलवाड लंदन के संग्राले में रखी वी है दोस्तों इस मंदर में एक चांदी के चल्ले वाला स्थम्भ है जिसके बारे में लोगों का विश्वास है कि यदि किसी भी वैक्ती को कोई भी सारविक पीडा हो या शरीर के किसी भी अंग में दर्द हो तो वो वैक्ती अगर लगातार साथ दिनों तक इस छल्ले का इसपर्स करता है तो बड़ी ही आस्चेर जनक तरीके से उसका दर्द गायब हो जाता है इस बात पर विश्वास करना थोड़ा मुश्किल है पर यहां की लोगों की अगर सुने तो आपको इस बात पर यकिन करना ही परेगा दोस्तो अब बात करते हैं इस मंदरी के उस रहस्ते के बारे में जिसके आकरसें से न्यूस चैनल तो क्या विज्यानिकों ने भी कई शोद किये है दोस्तो इस मंदर के ठीक पीछे एक पत्थर रखा हुआ है जिसका नाम है चिंता मनी पत्थर ये पत्थर आपके सारे सवालों का जवाब दे सकता है बस आपको इस पत्थर पर एक सिक्का रखके दोनों हाथों को बड़ी ही धीरे से इस पत्थर पर रखना पड़ता है फिर आपको आपके सवाल मन में ही इस पत्थर से पूछना पड़ता है बस इसके बाद जो होता है उसे देखकर लोगों को अपने आखों पर यकीन नहीं होता दोस्तो होता ये है कि अगर आपके सावालों को उत्तर हां में है तो ये पत्थर दाईं तरब घुम जाता है और अगर उत्तर ना में है तो ये पत्थर बाईं तरब घुम जाता है आपने सारे सवालों के जवाब जान लिया करते थे दोस्तों अगर आपको यकीन नहीं होता तो आप एक बार इस मंदर में जरूर आईएगा मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि आपको भी अपने आखो पर यकीन करना मश्किल हो जाएगा पर यहाँ जो होता है उस पर यकीन करने की सिवाए कोई चारा भी नहीं है दोस्तों यहाँ तकाने का पूरा पता से लेकर और भी कई सारी जानकाडियां हमने आपके लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दी है अगर आप इसी तरह की और वीडियोस देखना चाहते हैं तो उपर दिये गए आई बटर पर क्लिक करके उन सारी वीडियोस को जरूर देखीगा मैं हूँ आपका दोस्त प्रदीप जल्दी मिलता हूँ आप सभी की साथ एक नए वीडियो के माधिन से तब तक इलिए अपना खयाल लखीगा